हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका अपने चैनल आस क्लास में आज की इस विडियो में बिग्यान का प्रिवियस एर अबजेक्टी प्रशन बताएंगे 2019 से लेके 2021 तक जितना भी प्रिक्षा हुआ है और उसमें बिग्यान से जितना भी अबजेक्टी प्रशन पूछा गया है वो सभी अबजेक्टी प्रशन हम आपको बताएंगे लगभग 500 objective प्रशन बताएंगे बिग्यान का और ये वीडियो का part 1 है तो इसमें मातर 50 objective प्रशन बताएंगे और इसका जो part 2 वीडियो आएगा इसमें account से लेके 100 तक objective प्रशन बताएंगे ऐसे ही करके 500 पूरा बिग्यान का previous year objective प्रशन हम आपको बता देंगे और इसका PDF हम आपको बिल्कुल free में देंगे जो आज हम पढ़ा रहे हैं ये video का part 1 है और इस video का जो PDF होगा हम आपको देंगे जैसे class खतम होता है आप हमारे website पे जाईएगा और इसका PDF आप लोग download कर लिजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद एक बिल आइकन आता है तो बिल आइकन को दबा के all पे कर लिजिएगा ताकि जब भी live class हो तो आपके पस notification पहुंसता रहे तो आईए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्ण से तो पहला नंबर प्रश्ण है कि हिलियम कैसा ततो है ए उपसेने अक्रिया, बी उपसेने क्रियासिल, सी उपसेने सक्रिय, डी उपसेने उदासिन तो यहाँ पे आपको बताना है कि helium कैसा ततो है तो जो helium है यह अकरिय ततो है यह किसी अन्य ततो से अभी किरिया नहीं करता है तो यहाँ पे यह वाला option विल्कुली सही हो जाएगा आइए देखते हैं अगला प्रशन दो नंबर दो नमबर प्रशने की जल में हाइड्रोजन तथा ओक्सिजन की परमाडू संख्याओं का अनुपात क्या होता है काफी महत्पुड प्रशने हैं यहाँ पे आपको बताना है कि जल में हाइड्रोजन तथा ओक्सिजन की परमाडू संख्याओं का अनुपात क्या होता है तो जल का रसाइनिक सुत्र क्या होता है तो H2O होता है जिसमें हाइड्रोजन कितना होता है दो होता है और ओक्सिजन कितना होता है एक होता है तो जल में हाइड्रोजन तथा ओक्सिजन की परमाडु संख्याओं का अनुपात कितना होता है तो दो अनुपात एक होता है तो यहाँ पे A वाला option बिल्कूली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण तिन नंबर तिन नंबर प्रश्ण है कि आवर्त साड़नी में कितने आवर्त होते हैं A उप्षने 7, B उप्षने 9, C उप्षने 8, D उप्षने 12 तो यहाँ पे आपको बताना है कि आवर्त साड़नी में कितने आवर्त होते हैं तो आवर्त साड़नी में 7 आवर्त होते हैं इसे आपको याद रखना है यहाँ पे A वाला option बिल्कूली सही हो जाएगा और वर्ग 18 होते हैं तो यह भी 7 में आपको याद रखना है आईए देखते हैं अगला प्रश्ण चार नंबर प्रश्ण है कि इन में से bond OH का क्रिया सिल मुलग कौन सा है A उप्सने किटोन, B उप्सने LD हाइड, C उप्सने अलकोहल, D उप्सने इन में से कोई नहीं तो यहाँ पे आपको बताना है कि इन में से bond OH का क्रिया सिल मुलग कौन सा है तो एलकोहल है, यहाँ पे C वाला उप्सन विलकुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण पांच नंबर, पांच नंबर प्रश्ण है कि प्राकिरती में ऑक्सिजन का संतूलन कैसे बना रहता है A option सयोजन कりया द्वारा B option परकाससलेशन द्वारा C option अपघटन द्वारा D option इन मैंसे कोई नहीं तो यहाँ पर आपको बताना है कि प्राकिर्ति में ऐक्शिजन का संतूलन कैसे बना रहता है तो परकाससलेशन की द्वारा बना रहता है यहाँ पे B वाला option बिल्खुली सही हो जाएगा और परकास reconciliation की करिया में किस gas का अपयुग होता है तो carbon dioxide gas का अपयुग होता है और परकास reconciliation की दूआरा कौन सा gas बाहर निकलता है तो oxygen gas बाहर निकलता है तो ये भी साथ में आपको याद रखना है आईए देखते हैं अगला प्रश्ण छे नंबर प्रश्ण है कि पौधों में स्वसन किरिया के अंतरगत एक ADP के तूटने पर कितना उर्जा मुक्त होता है काफी महत्पुड प्रश्ण है यहाँ पे आपको बताना है कि पौधों में स्वसन किरिया के अंतरगत एक ADP के तू उर्जा मुक्त होता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे एवाला उप्षन बिल्कुल ही सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण साथ नमबर प्रश्ण है कि मानोहिर्दे में कितने कोश्ट होता है एउप्षने दो वी उप्षने आठ सी उप्षने एक डी बताना है कि मानोहिर्दे में कितने कोश्ट होता है तो मानोहिर्दे में चार कोश्ट होता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे डी वाला उप्षन बिल्कुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण आठ नमबर प्रश्ण है कि मानोहिर्दे का ओसत प्रां कुंचन दाब कितना होता है तो 120 mmHg होता है यहाँ पे ये वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा एक प्रशन ये भी पूछा जाता है कि अनुसितलन दाब कितना होता है तो 80 mmHg होता है तो ये भी साथ में आपको याद रखना है आइए देखते हैं अगला प्रशन नौ नंबर नौ नंबर प्रशन की पौधों में वादपुत सर्जन किस भाग में होता है A.O.P.S. ने जड में B.O.P.S. ने तना में C.O.P.S. ने पत्ता में D.O.P.S. ने फूल में तो यहाँ पे आपको बताना है कि पौधों में वादपुत सर्जन किस भाग में होता है तो पत्ता में होता है यहाँ पे C.O.P.S. वाला प्रशन बिल्कूली सही हो जाएगा और जो पेण पौधों की पतियां होती है यह हरा किस के कारण से दिखाई देती है तो क्लोरोफिल के कारण से दिखाई देती हैं तो ये भी साथ में आपको याद रखना है आईए देखते हैं अगला प्रश्ण दस नमबर प्रश्ण की क्रितरिम ब्रिक किन अपसिष्ट उत्पादनों को रुधिर से अपोहन द्वारा प्रिथक करता है ए उपसे ने नाइट्रोजनी, बी उपसे ने कारबन, सी उपसे ने ओक्सिजन, डी उपसे ने इन में से कोई नहीं तो यहाँ पे आपको बताना है कि क्रितरिम ब्रिक किन अपसिष्ट उत्पादनों को रुधिर से अपोहन द्वारा प्रिथक करता है तो नाइट्रोजनी प प्रजनन किस बिधी से होता है, A उपसे ने दुई खंडन, B उपसे ने मुकुलन, C उपसे ने लेंगिक जनन, D उपसे ने इन में से सभी, तो यहाँ पे आपको बताना है कि Hydra में परजनन किस बिधी से होता है तो मुकुलन बिधी से होता है, यहाँ पे B वाला उप्षन मिल्कुली सही हो जाएगा और Amoeba में दुई खंडन होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है आईए देखते हैं अगला प्रश्ण बारा नंबर बारा नंबर प्रश्ण है कि किसी माध्यम के अपरतनांग का मान क्या होता है काफी महत्पुड प्रश्ण है ए उप्सेने साइन आर बटा साइन आई भी उप्सेने साइन आई बटा साइन आर सी उप्सेने साइन आई इंटो साइन आर डी उप्सेने साइन आई प्लस साइन आर तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसी माध्यम के अपरतनांग का मान क्या होता है तो साइन आई बटा साइन आर होता है यहाँ पे बी वाला उप्षन विल्कुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण तेरा नंबर प्रश्ण है कि दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण का उप्योग किया जाता है ए उप्षन है समतल लर्पण का बी उप्षन है उतल लर्पण का सी उप्षन है उतल लर्पण का डी उप्षन है इन में से कोई नहीं तो यहाँ पे आपको बताना है कि दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण का उप्योग किया जाता है तो उतल लर्पण का उप्योग किया जाता है यहाँ पे सी वाला उप्षन बिल्कुल सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण चौदा नंबर प्रश्ण है कि स्पेक्ट्रम में किस रंग की किरण का जुकाव अधिक होता है यहाँ पर डी वाला ओप्सन विल्कुली सही हो जाएगा और लाल रंग का जुकाव सबसे कम होता है तो यह भी साथ में आपको याद रखना है आएगे देखते हैं अगला प्रश्ण पंदरा नंबर प्रश्ण है कि विधुद फ्यूज विधुद धारा के किस परभाव पे कारे करता है यह उपसने उस्मिय परभाव पे बी उपसने चुमबकिय परभाव पे सी उपसने उपसन मिलकोली सही हो जाएगा आएगे देखते हैं अगला प्रश्ण 16 नंबर 16 नंबर प्रश्ण है कि किसी कुंडली का परतिरोध ग्याद करने के लिए क्या सुत्र होता है तो भी इस कल्टू आई आर होता है तो यहां से आपको परतिरोध का सुत्र निकालना है तो यहा आप देखिए आई इधर गुणा कर रहा है तो इधर आके भाग करेगा यानि भी बटा I बुराबर R हो जाएगा तो R बुराबर क्या हो जाएगा भी बटा I हो जाएगा यहां पे C वाला ओप्षन بالकुली सही हो जाएगा आए देखते हैं अगला प्रश्ण 17 नंबर 17 डैनेमो से किस परकार की धारा प्राप्त होती है। तो दिश्ट धारा और प्रत्यावर्ती धारा दोनों प्राप्थ होती हैं, यहाँ पे C वाला उप्षन बिल्कूली सही हो जाएगा, आईए देखते हैं अगला प्रशना 18 नंबर, 18 नंबर प्रशना है कि डेंगू उत्पन करने वाला मच्छड की इस तरह के जल में रहता है, A उप्षने साफ जल में, B उप्षने गंदा जल में, C उप्षने खरा जल में, D उप्षने इन में से सभी में, तो यहाँ पे आपको बताना है कि डेंगू उत्पन करने वाला मच्छड की इस तरह के जल में रहता है, तो साफ जल में रहता है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे यह वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा आइए देखते हैं अगला प्रशन 19 नमबर 19 नमबर प्रशन है कि निम्न में से कौन बायो गैस इंधन का सुरोत नहीं है काफी महतपुड प्रशन है इसमें से आपको बताना है कि कौन बायो गैस इंधन का सुरोत नहीं है तो ना भी किया उर्जा नहीं है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे सी वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा आएए देखते हैं अगला प्रशन बीस नमबर प्रशन है कि पाइरुएड के विखंडन से कारबन डायोकसाइड जल तथा उर्जा मुक्त होता है और यह किरिया किसमें होता है A उपसेने कोशिकाद्रो में, V उपसेने माइट्रोकॉंड्रिया में, C उपसेने हरितलवक में, D उपसेने केंद्रक में तो यहाँ पे आपको बताना है कि पाइरुएट के भी खंडन से कारबन डायोकसाइड जलत था उर्जा मुक्त होता है और यह किरिया किस में होता है, तो माइट्रोकॉंड्रिया में होता है, यहाँ पे B वाला उपसेन बिलकुल ही सही हो जाएगा आईए देखते हैं, अगला प्रश्ण है 21 नंबर, 21 नंबर प्रश्ण है कि निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए परियुग नहीं किया जाता है A उपसेन जल, B उपसेन काच, C उपसेन प्लास्टिक, D उपसेन मिट्टी, तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए परियुग नहीं किया जाता है तो मिटी का प्रयोग हम लेंस बनाने में नहीं करते हैं यहाँ पर D वाला उप्षन बिलकुल ही सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्ण बाइस नंबर बाइस नंबर प्रश्ण की किसी वस्तू का समान अकार का प्रतिविम प्राप्त करने के लिए वस्तू को उत्तल लेंस के सामने कहा रखें A उप्षने फोकस पर B उप्षने वकरता किंदर पर C उप्षने अनन्थ पर D उप्षने प्रकासिय किंदर पर तो यहाँ पर आपको बताना है कि किसी वस्तू का समान अकार का प्रतिविम प्राप्त करने के लिए वस्तु को उतल लेंज के सामने कहा रखें तो वकरता किंदर पर रखें इसे आपको याद रखना है यहाँ पे B वाला ओप्षन बिल्कुली सही हो जाएगा आइए देखते हैं अगला प्रश्ण तेईस नंबर तेईस नंबर प्रश्ण है कि समाने दिरिष्टी के लिए नियुनतम दूरी कितना होता है A उप्षने 25 मीटर, B उप्षने 2.5 सेंटी मीटर, C उप्षने 25 सेंटी मीटर, D उप्षने 2.5 मीटर तो यहाँ पे आपको बताना है कि समाने द्रिष्टी के लिए नियुनतंदूरी कितना होता है तो 25 cm होता है यहाँ पे C वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्ण 24 नमबर 24 नमबर प्रश्ण है कि लोहे की परमाडू संख्या कितनी होती है A उप्सने 23, B उप्सने 26, C उप्सने 25, D उप्सने 24 तो यहाँ पे आपको बताना है कि लोहे की परमाडू संख्या कितनी होती है तो लोहे की परमाडू संख्या 26 होती है यहाँ पे B वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशना 25 नमबर 25 नमबर प्रशना कि आधुनी कावर्त सार्णी में वर्गों की संख्या कितनी होती है A उप्सने 9, B उप्सने 18, C उप्सने 11, D उप्सने 10 तो यहाँ पे आपको बताना है कि आधुनी कावर्त सार्णी में वर्गों की संख्या कितनी होती है तो 18 होती है यहाँ पे B वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा और आवर्तों की संख्या साथ होती है तो यह भी साथ में आपको याद रखना है आईए देखते हैं अगला प्रशन 26 नमबर 26 नमबर प्रशन है कि कोई विलियन लाल लेट मस पत्र को नीला कर देता है तो उसका पी एच मान कितना होगा काफी महतपुड प्रशन है यहाँ पे आपको बताना है कि कोई विलियन लाल लेट मस्पत्र को नीला कर देता है तो लाल लेट मस्पत्र को नीला कौन करता है चार करता है और चार का pH मान कितना होता है तो साथ से लेके 14 के बीच में होता है तो जिसका pH मान 10 होगा ये क्या करेगा कि लाल लेट मसपत्र को नीला कर देगा यहाँ पे B वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा ये देखते हैं अगला प्रश्णा 27 नमबर 27 नमबर प्रश्णा कि bond CHO अभिक्रियसिल मुलक को क्या कहते हैं A उप्सन है LD हाइड B उप्सन है अलकोहल C उप्सन है किटोन D उप्सन है इन में से कोई नहीं तो यहाँ पे आपको बताना है कि bond CHO अभिक्रियसिल मुलक को क्या कहते हैं तो LD हाइड कहते हैं यहाँ पे A वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा ये देखते हैं अगला प्रश्ण है यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा पद बिदुत परिपत में बिदुत सकती को नरूपित नहीं करता है तो IRA स्क्वेर नहीं करता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे B वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा आइए देखते हैं अगला प्रश्ण 29 मोटर तो यहाँ पे आपको बताना है कि विदुधारा उत्पन करने की युपती को क्या कहते हैं तो जनितर कहते हैं यहाँ पे एवाला option बिल्कुली सही हो जाएगा आइए देखते हैं अगला प्रश्ण 30 नमबर प्रश्ण है कि लगू पतन के समय परिपत में विदुधा के मान पर क्या प्रभाव पढ़ता है ए उपसने कम हो जाता है बी उपसने इस्तिर रहता है सी उपसने बहुत अधिक बढ़ जाता है डी उपसने निरंतर होता है यहाँ पे आपको बताना है कि लगू पतन के समय परिपत में विदुधारा के मान पर क्या प्रभाव पढ़ तो बहुत अधिक बढ़ जाता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे C वाला उप्षन बिल्कूली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण 31 नमबर प्रश्ण है कि निम्न में से कौन जेव मातरा उर्जा सुरोत का उधारण नहीं है A उप्षन लकडी, B उप्षन नाभीकिय उर्जा, C उप्षन गोबर गैस, D उप्षन ए कुईला तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन जेव मातरा उर्जा सुरोत का उधारण नहीं है तो नाभीकिय उर्जा नहीं है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे B वाला option बिल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्ण 32 नंबर 32 नंबर प्रश्ण है कि मानो नेतर में किस परकार का लेंस पाया जाता है A option है उत्तल लेंस, B option है उत्तल लेंस, C option है बलायकार लेंस, D option है बाइफोकल लेंस तो यहाँ पर आपको बताना है कि मानो नेतर में किस परकार का लेंस पाया जाता है तो मानो नेतर में उत्तल लेंस पाया जाता है यहाँ पर एवाला option मिल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्ण 33 नमबर प्रश्ण है कि ओजोन के एकड़ो में ओक्सीजन के परमाडू संख्या कितनी होती है A उप्सने 1, B उप्सने 2, C उप्सने 3, D उप्सने 4 तो यहाँ पे आपको बताना है कि ओजोन के एकड़ों में ओक्सिजन के परमाडु संख्या कितनी होती है तो तीन होती है यहाँ पे C वाला ओप्षन बिल्कुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशन 34 नमबर प्रशने कि मनुस्य में वरीक एक तंत्र का भाग है ज यहाँ पे आपको बताना है कि मनुस्य में वरीक एक तंत्र का भाग है जो किस से संबंदित है तो उत्सरजन से संबंदित है यहाँ पे C वाला ओप्षन बिल्कुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशन 35 नमबर प्रशने कि दो तंत्रीका कोशिका के मधे खाली अस्थान को क्या कहते हैं यहाँ पे वाला ओप्षन बिल्कुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशन 36 नमबर 36 नमबर प्रशने कि प्राक कोश में होता है A उप्षने बाहेदल B उप्षने अंडास है C उप्षने अंडप D उप्षने प्राक कड़ तो यहाँ पे आपको बताना है कि प्राक कोश में होता है तो प्राक कड़ होता है यहाँ पे D वाला ओप्षन बिल्कुली सही हो जाए आईए देखते हैं अगला प्रश्ण 37 नमबर प्रश्ण की विकासिय द्रिष्टी कोड से हमारी किसे अधिक समानता है A उप्सने भालू से B उप्सने चिंपैंजी से C उप्सने मकडी से D उप्सने जिवाडू से यहाँ पे आपको बताना है कि विकासिय द्रिष्टी कोड से हमारी किसे अधिक समानता है तो चिंपैंजी से है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे B उप्सने बिल्कूली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्णा 38 नमबर प्रश्णे कि मुकलन द्वारा किसमे अलेंगिक जनन होता है A उप्सने अमीबा में B उप्सने इस्ट में C उप्सने प्लस मोडियम में D उप्सने कोशिका में यहाँ पे आपको बताना है कि मुकलन द्वारा किसमे अलेंगिक जनन होता है तो इस्ट में होता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे B उप्सन बिल्कूली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशन 49 नंबर 49 नंबर प्रशने की कोई ततो ऑक्सिजन के साथ अभी किरिया कर उच गलनांक वाला योगिक निर्मित करता है यह योगिक जल में बिला है तो यहाँ ततो हो सकता है तो यह ततो केल्सियम हो सकता है यहाँ पे एवाला उप्सन बिल्कूली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्न चालिस नमबर, चालिस नमबर प्रश्न है कि संग मरमर का रसाइनिक सुतर क्या है, यहाँ पे आपको बताना है कि संग मरमर का रसाइनिक सुतर क्या होता है, तो CACO3 होता है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे एवाला आप्शन बि तो यहां पे आपको बताना है कि बॉन्ड सी डबल ओ एच अभी किरिया सिल मुलक को क्या कहते हैं तो कार्बोकसिली कम लगते हैं यहां पे सी वाला ओप्षन बिल्कुली सही हो जाएगा आइए देखते हैं अगला प्रश्ण ब्यालिस नंबर 42 नंबर प्रश्ण है कि परकास संसलेशन की किरिया में ओक्सीजन बाहर निकलता है यहां पे आपको बताना है कि परकास संसलेशन की किरिया में ओक्सीजन बाहर निकलता है तो जल से अलग होकर बाहर निकलता है इसे आपको याद रखना है यहां पे यह वाला ओप्षन बिल् तिरालिस नमबर प्रश्ण है कि मैगनीसियम पाया जाता है ए उप्सने क्लोरोफिल में, बी उप्सने लाल रक्त में, सी उप्सने वर्णी लौक में, डी उप्सने स्वेत रक्त कण में तो यहाँ पर आपको बताना है कि मैगनीसियम पाया जाता है तो magnesium chlorophyll में पाये जाता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पर एवाला option बिल्कुल ही सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रश्ण 44 नमबर 44 नमबर प्रश्ण है कि insulin की कमी के कारण से कौन सा रोग होता है A option घेंगा, B option मधुमे, C option क्रेकिटिजम, D option बोनापन तो यहाँ पर आपको बताना है कि insulin की कमी के कारण से कौन सा रोग होता है तो मधुमेह रोग होता है यहाँ पर B वाला option मिल्कुली सही हो जाएगा और सरीर में iodine की कमी से कौन सा रोग होता है तो घेंगा रोग होता है तो यह भी साथ में आपको याद रखना है आईए देखते हैं अगला प्रशन 45 नमबर प्रशन की दिरिश्य प्रकास में किस वण का तरंगदर्ध अधिक्तम होता है A उपसे ने बैगनी रंग का, B उपसे ने लाल रंग का, C उपसे ने नीला रंग का, D उपसे ने पीला रंग का तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस वन का तरंग दर्द अधिक्तम होता है तो लाल रंग का तरंग दर्द अधिक्तम होता है यहाँ पे B वाला option मिलकुली सही हो जाएगा और बैगनी रंग का तरंग दर्द सबसे कम होता है तो ये भी साथ में आपको याद रखना है आईए देखते हैं अगला प्रशन 46 नंबर 46 नंबर प्रशन है कि विधुत सक्ती का A साही मातरक क्या होता है A उपसने बोल्ट, B उपसने वाट, C उपसने जूल, D उपसने कुलाम तो यहाँ पे आपको बताना है कि विधुत सक्ती का A साही मातरक होता है यहाँ पे B वाला उपसन बिल्कुल ही सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशन 47 नंबर 47 नंबर प्रशन है कि विधुत बल्ब का तंतु बना होता है A option लुहा का, B option तामबा का, C option टंगस्टन का, D option अलुमिनियम का तो यहाँ पे आपको बताना है कि विधुत बल्ब का तंतु बना होता है तो विधुत बल्ब का तंतु किसका बना होता है तो टंगस्टन का बना होता है यहाँ पे C वाला option विल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्ण 48 नंबर 48 नंबर प्रश्ण है कि नाभीकिय उर्जा प्राप्त करने है तू आवस्यक है A उप्सन हिलियम, B उप्सन क्रोमियम, C उप्सन यूरेनियम, D उप्सन अलूमिनियम तो यहाँ पे आपको बताना है कि नाभीकिय उर्जा प्राप्त करने है तू आवस्यक है तो यूरेनियम का उसकता पड़ता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे C वाला option विल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्ण 49 नंबर 49 नंबर प्रश्ण की ग्लोबल वार्मिंग के लिए उतरदाई गैस है इसमें से आपको बताना है कि कौन ग्लोबल वार्मिंग के लिए उतरदाई गैस है तो कार्बन डाई उक्साइड है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे C वाला उप्सन बिल्कुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अंतीम प्रश्ण 50 नंबर 50 नंबर प्रश्ण की लिटमस पत्र किस से निकाला जाता है A उप्सन लाइकेन से B उप्सन लाल पत्ता गोभी से C उप्सन हल्दी से D उप्सन पेटूनिया के फूल से तो यहाँ पे आपको बताना है कि लिटमस पत्र किस से निकाला जाता है तो लाइकेन से निकाला जाता है यहाँ पे A वाला उप्सन बिल्कुली सही हो जाएगा यहाँ पे 50 previous year objective प्रशन हम आपको बता चुके हैं अब जो अगला इसका part आएगा उसमें account से लेके 100 तक objective प्रशन हम आपको बताएंगे और जो यहाँ पे अभी हम 50 objective प्रशन बताएं हैं इसका PDF आपको बिल्कुल free में हमारे website पे मिलेगा तो जाएए आप लोग हमारे website पे और इसका PDF आप लोग download कर लिजिएगा और वीडियो को अभी तक आप like नहीं कियें तो please आप लोग वीडियो को like कीजिए अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को जुरूर share कीजिए और चैनल को अभी तक आप subscribe नहीं कियें तो